Hello friends, competitors academy channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे ramanandi sect और nimbark sect के बारे में। ये दोनों दोस्तों Rajasthan के काफ़ी महत्वपूर्ण सेक्ट हैं और दोस्तों हम ऑलरेडी कई सारे संतों के बारे में भी बात कर चुके हैं। यहाँ पे तो जो है दोस्तों ramanandi sect और nimbark sect से रिलेटेड जो भी संत हैं उनकी बात करेंगे। और दोस्तों यहाँ पे काफ़ी हाई प्रोबेबिलिटी में क्वेश्चन आने के चांसेस है, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। Ras mains exam 2021 के पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूरी सीरीज़ चल रही है दोस्तों। ये सिर्फ मेन्स में ही काम नहीं आएगी दोस्तों, आप Rajasthan के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करो, वहाँ पर ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर आप अपनी तैयारी कर रहे हो तो वो काम ज़रूर आएगी। इस बात को आप मानें और विश्वास करें। और यहाँ पे जितनी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए जा रहे हैं वो सब एक एक क्वेश्चन की तरह हैं, ठीक है। तो आप इनको देखते चलें। ऑलरेडी हमने जो है यहाँ पे सीरीज़ बनाई हुई है दोस्तों, rajasthan gk की प्लेलिस्ट है, इसके अलावा ras mains exam 2021 की प्लेलिस्ट है। इन दोनों को जो है दोस्तों ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो ras mains 2021 की प्लेलिस्ट देखेंगे उनको ras mains exam के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स का एनालिसिस भी मिल जाएगा, चाहे 2013, 2016, 2018 के पेपर हो, सभी पेपर्स का हर एक सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस है, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे जनरल साइंस हो, चाहे हर टॉपिक जो है दोस्तों उसको कवर किया गया है। यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस सिस्टम और वर्ल्ड पॉलिटिक्स को भी कवर किया गया है, हर टॉपिक को कवर किया गया है ताकि आपका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हो, सभी पेपर्स का प्रॉपर एनालिसिस आपको मिल जाए, ताकि आप डीप में समझ सकें कि आखिर मैं RPSC RS mains exam में पूछना कहाँ से चाहती है पेपर में क्वेश्चन। अगर आपको वही नहीं समझ आएगा तो आप कितना ही पढ़ते रहो उसका कोई लॉजिक नहीं बनता है, ठीक है। तो अपनी प्रिपरेशन को थोड़ा ठीक से करिए और आप टारगेट लेकर के चलिए कि आपको आउट ऑफ 200 100 मार्क्स स्कोर करना है। ये सीरीज़ English medium students के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाई जा रही है, तो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट को काफ़ी लाभ होगा। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के ये चेक करिए कि हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उनके लिंक तो मिलेंगे ही सही, बट उसके अलावा दोस्तों आपको दोस्तों एक तो competitors academy और एक RS hindi English medium का टेलीग्राम चैनल मिलेगा। इस चैनल का फ़ायदा ये है कि इसमें तो आरएस से रिलेटेड सारा कंप्लीट कंटेंट मिलेगा दोस्तों। इसमें आपको ये सारी पीडीएफ मिलती जाएगी जो आपके ras mains exam की प्रिपरेशन में काफ़ी हेल्पफुल होगी। लेकिन इसके अलावा दोस्तों ये competitors academy चैनल जो है इसका भी लिंक होगा और दोस्तों इसमें जो है अदर गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बताया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर अब बात ये आती है कि <clears throat> अभी टाइम भी कम बचा है आपके पास में, 2 महीने का भी टाइम नहीं बच रहा है, तो आपको मेहनत काफ़ी करनी है। तो हर एक वीडियो को जो है जल्दी से जल्दी कंप्लीट करें और स्पेशली जा कर के आप प्रोसेस को समझ लीजिए, एग्ज़ाम को क्रैक कैसे करना है, ठीक है। अगर आप वो नहीं समझोगे तो सब बेकार ही हो जाएगा, आप कितनी मेहनत करो उसको, ठीक है। चलिए अभी तो ramanandi sect के बारे में पढ़ते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिए, वहाँ पे आपको competitors academy का मटेरियल भी मिल जाएगा, जो दोस्तों मेरा सेल्फ मेड मटेरियल है। दोस्तों आपको competitors academy का इंस्टाग्राम इंस्टा मोजो नाम से वेबसाइट है दोस्तों, इंस्टा मोजो, वहाँ से आप जा कर के बहुत ही मिनिमम सा चार्ज है उसको पे करके जो है बाई भी कर सकते हैं, वहाँ पे आपको कंप्लीट English medium के नोट्स मिल जाएंगे। अब देखो ramanandi sect के बारे में पढ़ते हैं तो इट बिलोंग्स टू सगुण स्ट्रीम, ठीक है। यहाँ पे बताया गया है दोस्तों कि जो ramanandi sect है वो जो है दोस्तों सगुण स्ट्रीम मतलब भगवान की जो है पूजा होती थी, मूर्त, मूर्ति रूप से पूजा होती थी, मूर्ति पूजा इसमें मान ली जाती है, ठीक है, सगुन सेक्ट में, ठीक है। और स्ट्रीम ऑफ डिवोशन होता है यहाँ पे, so it belongs to Sagun stream of devotion. Sagun devotion क्या होता है यहाँ पे, तो a religious devotion directed towards the supreme being seen as positively qualified, ठीक है। तो यहाँ पे जो religious devotion directed towards the supreme being seen देखा जा सकता है एज अ पॉजिटिवली क्वालिफाइड, मतलब वही है कि दोस्तों हम किसी रूप में पूजा करते हैं, रूप मान लेते हैं भगवान का, चाहे दुर्गा का मानो चाहे शक्ति का, जो भी है, आपको शिव का हो, पार्वती, आपको जिन भी भगवान की पूजा करनी है, शिव विष्णु, ठीक है, आप उनकी किसी रूप में पूजा करते हो, वो सगुण भक्ति होती है, ठीक है। और निर्गुण में जो है आप जो है भगवान को किसी भी आकार में नहीं पूजते हो, आप मन से एक भक्ति होती है, ठीक है, उसको निर्गुण भक्ति बोलते हैं, ठीक है। तो निर्गुण डिवोशन और सगुण डिवोशन में यही फ़र्क होता है। अब देखो यहाँ पे जो है ramanandi sect में अगर बात करें तो कृष्णदास पयहारी जो थे founded the ramanandi sect at Galtaji. तो जयपुर में जाओगे तो गलताजी नाम से एक जगह है, और गलताजी में दोस्तों ramanandi sect को की फाउंडेशन जो रखी थी वो कृष्णदास पयहरी ने रखी थी, ठीक है। तो इनका नाम ध्यान होना चाहिए अच्छे से, ऐसे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव पेपर में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। ये नाम वाम पूछ लिया, ठीक है, ये प्लेस पूछ लिया गलताजी, ठीक है, तो ये पता होना चाहिए आपको। तो इतना ही होता है बस ऑब्जेक्टिव पेपर में, बट मेंस के हिसाब से आपको ये सारा पता होना चाहिए अच्छे से, ताकि आप 2 से 5 नंबर के क्वेश्चन अगर आते हैं तो आप उसमें आंसर लिख सकें, ठीक है। अब पृथ्वीराज जो कछवाहा था आमेर के, वॉज डिवोटी ऑफ कृष्णदास जी। तो कृष्णदास जी के जो है डिवोटी थे, ये आमेर के जो शासक थे जिनका नाम था पृथ्वीराज कछवाहा, ठीक है। और disciple of Krishnadas ji, a disciple of Krishnadas ji named Agradas ji founded the second bench of the ramanandi sect, ठीक है। तो जो कृष्णादास जी के डिसिपल थे, ठीक है, disciple of Krishnadas ji named Agradas ji founded the second bench of ramanandi sect. तो सेकंड बेंच मतलब ये अगरादास जी जो है इनके ही डिसिपल थे, ये कृष्णादास जी के पयहरी के जो है डिसिपल थे अगरादास जी, ठीक है। उन्होंने क्या है कि इसी ramanandi sect की दूसरी शाखा भी जो है, मतलब सेकंड ब्रांच जो थी रामानंद सेक्ट की, वो रेवासा विलेज में बनाई थी। रेवासा विलेज आप ये देखो Rajasthan में सीकर डिस्ट्रिक्ट में जाओगे तो यहाँ पे आपको जो है रेवासा विलेज मिलेगी, ठीक है। वहाँ पे जो है इन्होंने सेकंड ब्रांच बनाई थी, ठीक है, अगरादास जी ने, ठीक है। The people of Ramanandi sect worship Lord Ram, तो ये देखो आप the people of Ramanandi sect worship करते हैं, लॉर्ड राम की पूजा करते हैं। तो नाम में ही राम है दोस्तों, तो आपको समझ में आ जाएगा लॉर्ड राम की पूजा होती है, ठीक है। तो लॉर्ड राम की in the form of Rasik Nayak, in the form of Rasik Nayak के फॉर्म में जो है पूजा की जाती है। A passionate hero therefore his sect is also called Rasik sect, ठीक है। तो लॉर्ड राम की जो है यहाँ पे पूजा की जाती है in the form of Rasik Nayak, ठीक है। रसिक नायक की फॉर्म में पूजा की जाती है और ये काफ़ी पैशनेट हीरो की तरह देखा जाता है, रसिक नायक की तरह। तो इसको रसिक सेक्ट भी कह दिया गया दोस्तों, Rasik, Rasik sect, Rasik, Rasik R A S I K, Rasik sect, ठीक है, ये भी कह दिया गया, ठीक है। <clears throat> तो आपको ये पता होना चाहिए। इस तरीके से छोटे-छोटे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कई बारी। अब इसके अलावा जो यहाँ पे ramanandi sect में बताया गया है कि during the reign of Sawai Jai Singh, Sawai Jai Singh के काल में ये हुआ। सवाई जय सिंह भी दोस्तों आपको पता ही है आमेर का ही शासक था। तो सवाई जय सिंह के टाइम पे an author named Krishna Bhatt, Krishna Bhatt wrote a book named Ram Ras, Ram Ras नाम से किताब लिखी थी कृष्ण भट्ट ने, ठीक है। Krishna Bhatt wrote a book named Ram Ras in which the love relationship of Lord Ram and Sita are described, ठीक है। तो जो लव रिलेशनशिप थी भगवान राम और सीता के बीच में, उसको बताया गया था राम रस नाम से पुस्तक में, जो कि कृष्ण भट्ट के द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। तो Ramanand started the Bhakti movement in the northern India, ठीक है। तो रामानंद एक थे, आपको पता ही होगा, रामानंद जी के द्वारा जो है नॉर्दर्न इंडिया में जो है भक्ति मूवमेंट चलाया गया था। तो ये इसलिए जो है अब आप समझ रहे होंगे कि ये सब जो है राम, ramanandi sect इसलिए कहा जाता है इसको, ठीक है। तो अब ये तो पोर्शन जो था दोस्तों ये ramanandi sect के बारे में था। ये जो कि कुछ बातें हमने जो भी कुछ बातें की है यहाँ पे वो सब ramanandi sect से रिलेटेड थी, लॉर्ड राम पर बेस्ड ज़्यादा था ये, ठीक है। और गलता जी जो है अगर देखा जाए तो जयपुर में ये लोकेटेड है, वहाँ पे इनकी पीठ है। और इसके अलावा रेवासा विलेज में भी इनके जो शिष्य थे, ठीक है, कृष्णदास जी के, उन्होंने बनाया था। अब इसके अलावा देखें तो ये nimbark sect है जिसकी बात भी हम जो है इसी वीडियो में कर रहे हैं। तो दोस्तों आपकी ये दो सेक्ट इसी वीडियो में कवर हो जाएंगे, छोटे-छोटे टॉपिक है, इम्पोर्टेंट है, तो ये पता होने चाहिए। अब देखो नि-, nimbark sect एक सगुण स्ट्रीम है।
सगुण स्ट्रीम ऑफ डिवोशन है ये, ठीक है, मतलब सगुण पूजा की जाती है यहाँ पे। The main bench of the Nimbark sect was founded by Acharya Parshuram. Acharya Parshuram के द्वारा जो है मेन इनकी जो ब्रांच थी उसको फाउंड किया था। nimbark sect की जो ब्रांच है उसको आचार्य परशुराम के द्वारा फाउंडेशन की गई थी सलेमाबाद अजमेर में, ठीक है। कहाँ पे, hindi में लिख देता हूँ, सलेमाबाद अजमेर, ठीक है, अजमेर में जो है इसकी ब्रांच जो है ये बनाई गई थी। और the people of Nimbark sect consider करते हैं that Radha is wife of Lord Krishna. ये बहुत बड़ी बात है दोस्तों, ऐसे पॉइंट आपको याद रहने चाहिए। क्यों nimbark sect के लोगों को थोड़ा सा डिफरेंट माना जाता है, क्योंकि ये राधा को ही भगवान कृष्ण की, लॉर्ड कृष्णा की वाइफ मानते हैं। तो ये सब चीज़ें होती हैं जो दोस्तों आपको दो या पाँच नंबर के पेपर में के क्वेश्चन जब आएंगे मतलब, तो आपको पूरा लिख कर के आना होगा कि nimbark sect को कैसे आप डिफ्रेंशिएट करोगे अदर सेक्ट से। ये सब चीज़ें होती हैं। इसके अलावा इनकी जो फिलोसॉफी थी वो थी ड्यूलिज्म और नॉन ड्यूलिज्म की। ड्यूलिज्म नॉन ड्यूलिज्म नाम से थी इनकी फिलोसॉफी। तो फिलोसॉफी थी dualism non dualism, dualism non dualism की फिलोसॉफी जो थी ये इनके द्वारा दी गई थी। और देयर बुक इज वेदांत परिजात भाष्य, ठीक है, वेदांत परिजात भाष्य जो थी इनकी किताब का नाम था देयर बुक इज वेदांत, वेदांत परिजात भाष्य नाम से थी इनकी किताब। आपको ये भी पता होना चाहिए, वेदांत परिजात भाष्य, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम जो है वल्लभी सेक्ट के बारे में देखेंगे दोस्तों। ये सारा तो मैंने कवर कर दिया nimbark sect का, बहुत छोटे-छोटे टॉपिक थे, थोड़ा वल्लभी सेक्ट बड़ा है और इम्पोर्टेंट भी बहुत ज़्यादा है, तो उसको यूनिक तरीके से एक ही वीडियो में कवर किया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और क्योंकि आपके लाइक और कमेंट्स से ही दोस्तों ये दूसरे लोगों तक भी वीडियो पहुँच पाती है, इसको शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। और इसके अलावा दोस्तों हमारे टेलीग्राम चैनल्स को ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जाके चेक कर लो, वहाँ पे आपको बहुत कुछ ऐसा है जो मिल जाएगा दोस्तों, जो आपके ras mains exam की प्रिपरेशन को करने में आपकी मदद करेगा। तो चलिए दोस्तों अभी वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो को अगर आपने एंड तक देखा तो उसके लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।